मित्रों, छिपकली कोई साधारण जीव नहीं है। घर के अंदर छिपकली हमें कुछ संकेत देती हैं, वो हमें कुछ बताना चाहती हैं। वो संकेत अच्छे भी हो सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा बुरे भी। मंगलवार के दिन घर में छिपकली का होना आपको कुछ संकेत दर्शाता है। आइए इस छोटे से वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि छिपकली हमको क्या बताना चाहती है। नंबर एक, मित्रों, मंगलवार के दिन घर में छिपकली का आपके भगवान के मंदिर में रेंगना। अगर आपके भगवान के मंदिर के आसपास भी छिपकली आती हैं, वहाँ पर आपको दिखती हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत है। इसके बाद आप जो भी नया कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। माता लक्ष्मी आपसे बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न है। नंबर दो, मित्रों, छिपकली अगर आपके घर के फर्श पर रेंग रही है तो वेदों और पुराणों के अनुसार इसे बहुत ही ज़्यादा अशुभ माना गया है। ऐसा माना जाता है कि आपके घर में कोई नकारात्मक ऊर्जा का साया है। आपको बचने के लिए करना क्या करना क्या है, आपको जोर जोर से हनुमान चालीसा का पाठ करना है। मित्रों, अगर आपके घर के अंदर छिपकली की मृत्यु हो जाती है, वो किसी कारणवश मर जाती हैं और मरी हुई छिपकली अगर आपको दिख जाती हैं तो इसे वेदों और पुराणों में इसे भी बहुत ही ज़्यादा अशुभ माना गया है। अगर इस अशुभता को आपको दूर करना है तो अपने भगवान के मंदिर में आपको हाथ जोड़कर खड़े होना है, भगवान से प्रार्थना करना है कि हे भगवान, मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे क्षमा करे और मेरे जीवन में जो विपदा आने वाली है उसको दूर करे। भगवान से प्रार्थना करना है। ये संकेत हमें छिपकली देती है।